राष्ट्रीय जलमार्ग एक का विस्तार कहाँ से कहाँ तक है? तो गंगा नदी पर यह स्थित है, यह प्रयागराज से हल्दिया तक है। राष्ट्रीय जलमार्ग टू ब्रह्मपुत्र नदी पर है और यह धुमरी से सादिया तक है, यह असम में स्थित है। एशिया का पहला निर्यात प्रसंस्करण क्षेत्र कहाँ स्थापित किया गया? तो यह कांडला गुजरात में किया गया। कांडला का नया नाम दीनदयाल उपाध्याय बंदरगाह है। स्वदेशी आंदोलन के दौरान विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार कब शुरू हुआ? तो 7 अगस्त 1905 को हुआ था, टाउन हॉल कलकत्ता में हुआ था। बंगाल विभाजन 16 अक्टूबर 1905 को हुआ था कर्जन के द्वारा। काकोरी ट्रेन एक्शन 9 अगस्त 1925 को हुआ था, यह लखनऊ में काकोरी है। सविनय अवज्ञा आंदोलन 1933 को हुआ था। जलियांवाला हत्याकांड कब हुआ था? तो 13 अप्रैल 1919 को जलियांवाला हत्याकांड हुआ था। पंचायत अनुसूचित क्षेत्र विस्तार अधिनियम किस वर्ष और किस समिति की सिफारिश पर अस्तित्व में आया? तो उन्नीस सौ छियानवे का एक्ट है और दिलीप भूरिया समिति की सिफारिश पर 10 राज्यों में शुरू हुआ था। तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे को और यह लागू हुआ था 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को। अनुसूची में, अनुसूची 11 में 29 विषय हैं, जबकि अनुसूची 12 में 18 विषय हैं। भाग 9 जोड़ा गया था और इसमें अनुच्छेद 243 से 243 ओ तक हैं। इसमें कुल 16 अनुच्छेद हैं। त्रिस्तरीय बलवंत राय मेहता समिति 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को नागौर राजस्थान में हुई थी। पंचायती राज दिवस 24 अप्रैल को मनाया जाता है। किस मंदिर का निर्माण राष्ट्रकूट वंश ने करवाया था? तो एलोरा के कैलाश मंदिर का निर्माण राष्ट्रकूट वंश ने करवाया था, कृष्णदेव फर्स्ट ने। इसकी खासियत क्या थी? तो एकाश्म पहाड़ी के द्वारा इसको किया गया था, यानी एकाश्म पहाड़ी ये एक बड़े से पर्वत को काट काट कर काट काट कर इसके मंदिर का निर्माण किया गया है। बृहदेश्वर मंदिर तंजावुर में है या तमिलनाडु में। निर्माण इसका चोल वंश के राजा ने किया था, राजराज प्रथम ने। कोणार्क मंदिर उड़ीसा में है और यह 100% सौर ऊर्जा से संचालित मंदिर है।
Subscribe now and press the bell icon.
सूर्य भगवान को समर्पित है कोणार्क मंदिर और इसे ब्लैक पगोड़ा भी कहते हैं।
Never miss an update.
राष्ट्रपति का चुनाव किस विधि से होता है? तो आनुपातिक प्रतिनिधित्व या एकल संक्रमणीयता मत प्रणाली से होता है। अब राष्ट्रपति से संबंधित कुछ अनुच्छेद पद हो गया राष्ट्रपति का बावन, तिरपन में हो गया राष्ट्रपति के कार्यकाल की शक्ति निहित होगी इसमें। आर्टिकल चौवन में निर्वाचन मंडल है, आर्टिकल पचपन में निर्वाचन की विधि है, आर्टिकल इकसठ में महाभियोग है, आर्टिकल छिहत्तर में भारत के मान्यवादी हैं यानी कि अटॉर्नी जनरल, आर्टिकल बहत्तर में राष्ट्रपति की क्षमादान की शक्तियां हैं इसके अंदर, आर्टिकल 123 में राष्ट्रपति का अध्यादेश है। भारत के नए राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू हैं और भारत के नए उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ हैं, यह चौदहवें क्रम के हैं।
वित्त आयोग के पहले अध्यक्ष कौन थे? तो यह केसी नियोगी थे वित्त आयोग के पहले अध्यक्ष। वित्त आयोग का उल्लेख अनुच्छेद 280 में है और इनका कार्यकाल पाँच साल का होता है। पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष नंद किशोर सिंह है, यानी कि एन के सिंह है। उज्ज्वला 2.0 कहाँ से शुरू हुई थी? तो यह 10 अगस्त 2021 के 21 से उत्तर प्रदेश के महोबा से शुरू हुई थी। उज्ज्वला योजना 1 मई 2016 से बलिया उत्तर प्रदेश से हुई थी। तो यह दोनों उत्तर प्रदेश के से हुई स्टार्ट हुई थी। पहली हुई थी बलिया से, तो दूसरी हुई थी महोबा से उत्तर प्रदेश के। सत्यमेव जयते शब्द का उल्लेख कहाँ से किया गया है? तो यह मुंडकोपनिषद से किया गया है सत्यमेव जयते का शब्द का उल्लेख। कर्मकांड या यक्ष और टूटी हुई नाव, यह मुंडकोपनिषद से बताया गया है। त्रिवेद में शामिल वेद हैं ऋग्वेद, सामवेद और यजुर्वेद। अटल सुरंग कहाँ स्थित है? तो यह हिमाचल प्रदेश में सुरंग स्थित है अटल सुरंग। इसका पुराना नाम रोहतांग सुरंग है और इसका मार्ग यह जोड़ती है तो मनाली से लेह को जोड़ती है। इसकी लंबाई 9.02 किलोमीटर है। तीसवां सरस्वती सम्मान 2020 किसे दिया गया है? तो यह शरण कुमार लिम्बाते को दिया गया सनातन के लिए। इकतीसवां सरस्वती सम्मान 2021 में रामदरस मिश्र को दिया गया, मैं तो यहाँ हूँ। काकरापारा परमाणु संयंत्र कहाँ स्थित है? तो यह गुजरात में स्थित है। उकाई परियोजना ताप्ती नदी पर है गुजरात में। सूरत शहर ताप्ती नदी के किनारे स्थित है। कैगा परमाणु संयंत्र कर्नाटक में। कुडनकुलम कलपक्कम परमाणु संयंत्र तमिलनाडु में है। नरोरा परमाणु संयंत्र उत्तर प्रदेश में है। तारापुर परमाणु संयंत्र महाराष्ट्र में है और रावतभाटा परमाणु संयंत्र राजस्थान में स्थित है। कामेंग लोहित तथा सुबनसिरी किस नदी की सहायक नदी है? तो यह ब्रह्मपुत्र नदी की सहायक नदी है कामेंग, लोहित और सुबनसिरी। उद्गम इनका चिमांगयुंग मानसरोवर झील से होता है तिब्बत से। तिब्बत में इनका नाम सांगपो नदी है। अरुणाचल प्रदेश में इनका नाम दिहांग नदी भारत में प्रवेश करती है। असम में इनका नाम ब्रह्मपुत्र नदी है। माजुली द्वीप विश्व का सबसे बड़ा नदीय द्वीप है, यह ब्रह्मपुत्र नदी पर है, असम में है ये। राष्ट्रीय जलमार्ग ब्रह्मपुत्र नदी पर है, यह धुमरी से सादिया तक है। लोहित नदी भारत की सबसे पूर्वी नदी है, जिसे ढोला सादिया पुल है, जिसे भूपेन हजारिका पुल भी कहते हैं, यह अरुणाचल प्रदेश में है। थालघाट दर्रा किन दो स्थानों को जोड़ता है? तो यह मुंबई को नासिक से जोड़ता है। भोरघाट दर्रा मुंबई से पुणे को जोड़ता है। पालघाट दर्रा तमिलनाडु को केरल से जोड़ता है। मुद्रा राक्षस किसकी पुस्तक है? तो यह विकास दत्त की पुस्तक है। मृच्छकटिकम शूद्रक की पुस्तक है। हाल ही में किस संगठन की बैठक जर्मनी में हुई है? तो यह जी सेवन की बैठक हुई है। इसके सदस्य देश हैं सात, Germany, France, Japan, USA, Italy, Canada और इंग्लैंड। क्वाड की संकल्पना शिंजो आबे ने दी हुई थी और इनका अभी निधन हो गया है। 2021 में पद्म विभूषण इनको प्रदान किया गया है। 2022 में इनको नेताजी अवार्ड से सम्मानित किया गया।
सदस्य देश इसमें भारत, यूएसए और ऑस्ट्रेलिया, जापान। 2022 में इसकी बैठक टोक्यो जापान में हुई थी। बिम्स्टेक 2022 में बैठक कोलंबो श्रीलंका में हुई थी इसकी बैठक। ब्रिक्स 2022 की बैठक चीन में हुई थी और यह चौदहवें नंबर की थी। तेरहवें नंबर की अध्यक्षता भारत ने की थी। लखनऊ अधिवेशन 2016 की अध्यक्षता किसने की थी? तो अंबिका चरण मजूमदार ने की थी इसकी अध्यक्षता। स्वराज मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है और इसे मैं लेकर रहूंगा, यह बाल गंगाधर तिलक ने कहा था। इसी अधिवेशन में कांग्रेस और मुस्लिम लीग के मध्य समझौता हुआ था। खार्तूम किस नदी के किनारे स्थित है? तो यह नील नदी के किनारे स्थित है। खार्तूम किसकी कैपिटल है? आप लोग कमेंट बॉक्स करके बताएं। न्यूयॉर्क यह हडसन नदी के पर स्थित है। रोम टाइबर नदी पर स्थित है। नील नदी का वरदान मिस्र को कहते हैं। संघाई यांगटीसी नदी पर स्थित है। पहला सरस्वती सम्मान किसे प्रदान किया गया? तो यह हरवंश राय बच्चन को प्रदान किया गया था उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में। बिड़ला फाउंडेशन के द्वारा सरस्वती सम्मान प्रदान किया जाता है। पूरब पश्चिम गलियारा और उत्तर दक्षिण गलियारा किस स्थान पर विच्छेदित करता है? तो यह झांसी, उत्तर प्रदेश के झांसी में विच्छेदित करता है। पूरब गलियारा, पूरब पश्चिम गलियारा और उत्तर दक्षिण गलियारा आपस में झांसी में मिलते हैं। प्रकाश की गति कहाँ सबसे अधिक होती है? तो यह निर्वात में होती है सबसे अधिक, तीन गुणा दस प्रघात आठ मीटर प्रति सेकंड, और यह अनुप्रस्थ तरंग इसमें उत्पन्न होती है।
What if we never?